So hello and good evening everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस कल हम लोगों ने पूरी स्टोरी को समझा, कैरेक्टर्स को देखा, आपके और मेरे जैसे दो कैरेक्टर्स वहां पर दिखाई दिए। एक स्टूडेंट है, एक टीचर है। टीचर का व्यवहार कैसा है, स्टूडेंट का व्यवहार कैसा है, और दोनों के सामने एक विचित्र स्थिति पैदा हो गई है कि टीचर अभी पढ़ाना चाहता है, स्टूडेंट पढ़ना चाहता है, लेकिन प्रशासन की कोई ऐसी व्यवस्था हुई है जिसकी वजह से वहां पर अब फ्रेंच लैंग्वेज की जगह पर जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। और अचानक से एक अस्तित्व का संकट आ जाता है फ्रेंच के सामने कि भाई मैं तो अपने आप को फ्रांसीसी मानता हूँ, फ्रेंच फ्रांस देश का निवासी मानता हूँ, लेकिन अब मुझे जर्मन पढ़नी पड़ेगी क्योंकि मैं जर्मन देश का निवासी बन गया हूँ। तो एक लिटिल, एक छोटा सा जो बच्चा है, एक यंगर चाइल्ड जो है, वह भी इस चीज़ को समझ पा रहा है और वह इसके साथ सहज नहीं है। तो आइए देखते हैं कि वह किस तरह के विचार करता है और क्या चीज़ें हैं जो उसको परेशान करती है, बॉदर करना शुरू करती है। उससे पहले एक बार फटाफट से अटेंडेंस लगा लेते हैं, कौन-कौन से हमारे प्रिय विद्यार्थीगण हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो रिया तिवारी हमारे साथ हैं, रंजन है, रिया है, फिर से आगे स्तुति है, सुमन है, निर्भय है, अर्जुन है, शिल्पा है, अनुज है, और कौन-कौन आ गए हैं भाई? फटाफट से अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिए वीडियो को, लाइक कर दीजिए, जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है वो लाइक कीजिए, ठीक है। <laughs> आकाश, आप अगर हमारा साथ देंगे पचास लाख कोई ज्यादा नहीं हो जाएगा। इमरान है, हर्ष है, आयशा है, अच्छा चित्रांशु शर्मा है, अच्छा ऊ की मात्रा ज़्यादा है, चित्रांश से चित्रांशु हैं आप। <laughs> ओके ठीक है, मेरा नाम चित्रांश है, चित्रांशु, इसलिए मैंने कहा। चलिए पंकज है, नीरज है, आ, सोनल है हमारे साथ, वाहिद अंसारी है, अमन है, स्मृति है, अनुराग है, राहुल है, यक्षु है। हाँ, सभी के सभी हमारे प्रिय विद्यार्थी हमारे सबके साथ जुड़ चुके हैं। और अब हम आज थोड़ी सी एक बात करेंगे और बात करके हमारा सीधा चैप्टर स्टार्ट करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम पाँच सात मिनट लेट हैं। चलिए तो गाइस आज एक विशिष्ट दिवस है भारतीय परंपरा, भारतीय संस्कृति के अंदर। वो क्या है विशिष्ट दिवस? कि आज चैत्र मास की प्रतिपदा है, यानी कि जो भारतीय मास कहलाते हैं या आप कह सकते हैं हिंदू कैलेंडर के अंदर जो मास होते हैं उसमें सबसे पहला मास है चैत्र, और उसका सबसे पहला दिन है शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा, यानी कि एकम तिथि आज है। आज नवरात्र स्थापना भी है, घट स्थापना भी है, नवरात्र आज प्रारंभ भी है। और उसी के साथ विक्रम संवत जो है उसमें हम दो हज़ार इक्यासी, two eight, two zero eight one के अंदर हम लोग प्रवेश कर चुके हैं दो हज़ार इक्यासी के अंदर। तो आज जो हिंदू परंपरा है उसके अंदर नववर्ष है, तो आप सभी को मेरी तरफ से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और परमपिता आपकी सभी इच्छाओं को, मनोकामनाओं को पूर्ण करे।
आज के दिन हम एक संकल्प लेंगे, पहले ही दिन, जैसे साल के नए साल पे हम लोग संकल्प लेते हैं ना, रिजोल्यूशंस लेते हैं, आज हम संकल्प लेंगे कि आप सभी लोग साल भर अच्छे से पढ़ाई करेंगे, बीच में कोई भी कारण आए, उठापटक आए, उसकी वजह से आप अपनी पढ़ाई को नहीं छोड़ेंगे, अपना अध्ययन निरंतर रखेंगे, जारी रखेंगे वर्ष के अंत तक, जब तक आपका सेशन कंप्लीट नहीं होता। और इस साल कुछ ऐसा हम लोग करेंगे कि हमें स्वयं पर, हमारे गुरुजनों को हम पर, हमारे माता-पिता को हम पर गर्व हो। इसके लिए हम लोग पूरी तरीके से प्रयासरत रखेंगे, अपने आप को पूरा झोंक देंगे अध्ययन में। तो इसी संकल्प के साथ और परमपिता का आशीर्वाद लेते हुए, माँ जगदम्बिका का आशीर्वाद लेते हुए, माँ सरस्वती का आशीर्वाद लेते हुए आज हम यथावत रूप से, हालांकि वैसे तो हमारी क्लास कल स्टार्ट हो चुकी है क्योंकि the last lesson का आज सेकंड लेक्चर है, तो कल हमारा फर्स्ट लेक्चर हो गया था, लेकिन जब हम लाइन टू लाइन या वर्ड टू वर्ड या बुक पढ़ने वाले हैं तो किताब पढ़ने का आज हमारा पहला दिन मान लेते हैं। तो इसी के साथ आज की कक्षा को शुरू करते हैं। Once again happy new year to everyone, आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की इस कक्षा को। और आज की जो कक्षा है उसके अंदर हम सीधा स्टार्टिंग करने वाले हैं हमारे चैप्टर से, चैप्टर को देखने वाले हैं फॉर अ मोमेंट। अब यहाँ पर फ्रेंड्स को हम लोग सबसे पहले देखते हैं। फ्रेंड्स कहता है कि जब मैं घर से निकल रहा था, फॉर अ मोमेंट, एक क्षण के लिए, एक क्षण मात्र के लिए, है ना, मोमेंट का मतलब क्या होता है, एक क्षण के लिए। I thought, मैंने विचार किया, मैंने सोचा, ऑफ रनिंग अवे, कि मैं भाग जाता हूं। रनिंग अवे का मतलब क्या होता है, भाग जाना, दौड़ना वाला भागना नहीं है, भाग जाना है, ठीक है, स्कूल से भाग जाना, घर से भाग जाना, उस सेंस में भाग जाना, ठीक है। And spending the day out of doors, यानी कि आउटडोर्स का मतलब होता है घर के बाहर ही या स्कूल के बाहर ही मैं अपना पूरा दिन बिताना चाहता हूं और वहीं बिताऊंगा। It's so warm, ये बहुत ही गर्म है, आज का दिन बहुत ही गर्म है। अब देखो जिस देश की हम बात कर रहे हैं, फ्रांस देश की हम बात कर रहे हैं, और फ्रांस के अंदर सामान्यतः क्या होता है, बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, और सर्दी के समय में ज़्यादातर लोग जो है अपने घर में ही दुबके रहते हैं, अपने घर में ही रहते हैं, बाहर नहीं निकलते हैं क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो उनकी कोशिश रहती है कि घर के बाहर जो है वो कम से कम समय बिताया जाए, घर के अंदर जो है अधिक से अधिक समय बिताया जाए। जैसे मैं लास्ट दो सालों से एक ही बात कहता आ रहा हूँ क्योंकि उससे बढ़िया एग्जाम्पल नहीं हो सकता, शानदार एग्जाम्पल है। राजस्थान में रहने वाला मेरे जैसा कोई व्यक्ति और मई के महीने में कहे कि आज बाहर बहुत गर्मी है, आज का दिन मैं बाहर ही बिताऊंगा, तो उस पर कोई भी हंसने लगेगा, बोले बेवकूफ़ हो गया है। जब सब लोग घर में घुस रहे हैं धूप से परेशान होकर, तपन से परेशान होकर, तब ये कह रहा है मैं बाहर ही अपना समय बिताऊंगा। तो भारतीय परिवेश में ये बात समझ में नहीं आती कि यार ऐसा क्यों कह रहा है कि आज बहुत गर्मी है मैं बाहर ही समय बिताऊंगा, जबकि गर्मी में हम लोग तो घर में घुस जाते हैं, ये बाहर समय बिताना चाह रहा है। क्योंकि फ्रांस ऐसा देश है जहां बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, तो थोड़ी बहुत भी जब गर्माहट होती है तो वहाँ के लोग बाहर के नज़ारों के आनंद लेना चाहते हैं, बाहर की दुनिया देखना चाहते हैं, क्योंकि सर्दी में अधिकांश समय उनका घर में ही बीत जाता है। सो ब्राइट, ब्राइट का मतलब हम कहते हैं काफी आज का दिन बहुत ही रोशन है, बहुत ही उजला है। द बर्ड्स वर चिर्पिंग, पक्षी जो है वे चहचहा रहे हैं, चहचहा रहे थे। At the edge of the woods, at the edge of the wood, edge का मतलब होता है किनारा और वुड्स हम कहते हैं जंगल को, है ना। तो ऐसे ही हम देखते हैं कि कई ऐसे इंग्लिश में वर्ड्स आते हैं जिन्हें प्लूरलाइज नहीं किया जाता। जैसा कि हम लोग बहुत आसानी से एक वर्ड बहुत हम सभी लोग जानते हैं, शब्द होता है वुड, वुड का मतलब होता है लकड़ी, है ना। तो एक सामान्य विद्यार्थी क्या सोचेगा कि वुड का मतलब अगर लकड़ी है तो वुड्स का मतलब लकड़ियां होना चाहिए, तो इसका मतलब क्या है, मैं लकड़ियों के किनारे पर अपना दिन बताऊंगा। लेकिन ऐसा नहीं होता, इंग्लिश में ऐसा नहीं होता। जब हम कहते हैं वुड लकड़ी और वुड्स का मतलब जंगल, ऐसे ही वाटर, वाटर का मतलब पानी और वाटर्स का मतलब समुद्र या ओशन, सी या ओशन से उसका मीनिंग निकलता है। तो इस चीज का हमें ध्यान रहना चाहिए कि हर नाउन में एस जोड़कर उसे प्लूरल नहीं किया जाता। किसी नाउन में जबरदस्ती एस जोड़ने का प्रयास करोगे वो अपना अर्थ बदल लेगा। किसी नाउन में एस नहीं लगाना चाहिए, उसको प्लूरल नहीं करना चाहिए। जबरदस्ती उसे प्लूरल करने की कोशिश करोगे अर्थ में परिवर्तन कर लेगा कि भैया ठीक है आपने जबरदस्ती एस लगा दिया, अब उसका अर्थ जो आप बनाना चाह रहे थे वो नहीं बनेगा। And in the open field back of the saw mill, और वह चाहता था कि अपना जो दिन है वह खुले खेतों में, फील्ड का मतलब है खुले खेत जो है, और वो खुले खेत कहां पर है, एक सौ मील है, यानी कि एक आरा मशीन का स्थान है जहां पर लकड़ियों को काटा जाता है, उसके पीछे की तरफ वो खुले हुए खेत है। The Persian soldiers were drilling, जहां पर पर्शियन सोल्जर्स, पर्शिया के जो सैनिक थे वे क्या कर रहे थे, ड्रिल कर रहे थे। ड्रिल का मतलब होता है व्यायाम करना, एक तरह का व्यायाम होता है। और ड्रिल के लिए एक शब्द और आता है युद्धाभ्यास। युद्ध के लिए उन्हें हमेशा तत्पर रहना पड़ता है, तो युद्ध हो चाहे नहीं हो, प्रतिदिन सुबह उठ करके उन्हें दस बीस किलोमीटर भागना होता है, पुशअप्स करने होते हैं, ये सारा काम वो प्रतिदिन करते हैं ताकि जब भी युद्ध की स्थिति आए तो वो ऐसे नहीं हो कि भाई हम तो बहुत दिनों से चले ही नहीं, हमारे को तो छः महीने हो गए, हम तो टेंट में लेटे हुए थे, अब आप भागने के लिए कह रहे हो एकदम से, कैसे भागेंगे, हम तो भाग ही नहीं सकते। इसलिए प्रतिदिन वहां पर व्यायाम या युद्धाभ्यास जो किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर दिमाग लगाता है कि भैया आज मैं स्कूल नहीं जाना चाहता, आज अपन स्कूल से उड़ी मार लेंगे, बंक मार लेंगे, मस्त उड़ी मार करके मस्त जो आरा मशीन है, आरा मशीन ये होती है, देखो सौ मील है ना, ये होती है सौ मील, इस तरह की होती है, ठीक है। हालांकि ये मील नहीं है, ये एक आरा मशीन की केवल एक मशीन है। अगर इसको मैं एक बड़े से आ, कहते हैं ना कारखाने के अंदर अगर इसको इंस्टॉल कर दूं और वहां पर अगर लकड़ियां काटने का काम करूं तो उसे कहेंगे आरा मशीन का मतलब ये सौ मील है। मील का मतलब जहां पर आरा मशीन से लकड़ियों के टुकड़े किए जाते हैं। तो इसका मन ये है कि भैया आरा मशीन जहां पर लगी हुई है उसके पीछे खुले खेत है, मस्त पक्षी चहचहा रहे होंगे, मस्त पर्शियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे होंगे, मस्त हवा चल रही होगी, वहाँ पर आराम से अपना टाइम स्पेंड करूँगा। वही है और कुछ नहीं है। गांव के बच्चे अगर उड़ी मार के कहाँ जाते हैं, बस वहीं है जाने की सोच रहा है, है ना, कि भाई आज स्कूल से बंक मार लेते हैं और अपन मस्त आराम से अपना दिन व्यतीत करेंगे। It was almost more tempting, ये सारी की सारी चीजें, सारे के सारे विचार जो आ रहे थे, ये बहुत ही ज्यादा मच मोर, अत्यधिक लुभावने थे। Then the rule of participles. Participles के लिए मैंने कल भी आपको बताया था कृदंत होते हैं, तो कृदंत के जो नियम है, कृदंत के नियम, तो ये सारी की सारी चीजें बहुत ज्यादा आकर्षक लग रही थी, लुभावनी लग रही थी कि यार कौन जाकर के स्कूल में पार्टिसिपल्स पढ़ेगा, उससे बढ़िया तो ये है मस्त आराम से आरा मशीन के उधर चलता है, मस्ती मारेंगे, ठीक है। बट I had strength. अब यहां पर हमें बहुत अच्छी बात बताता है फ्रेंड कि मेरे अंदर शक्ति है, मेरे अंदर इतना सामर्थ्य है टू रेजिस्ट, कि मैं विरोध कर सकता हूं। किस चीज का विरोध कर रहा है? तो ये टेम्पटेशन जो है, ये लुभावनी चीज है जो उसके दिमाग में आ रही है ना कि मैं उड़ी मार लेता हूं, पढ़ाई नहीं करता हूं, तो ऐसे ही साल भर आपके दिमाग में पचास हजार नहीं कम हो गए, दो लाख विचार आएंगे <laughs> कि क्यों आपको पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, पढ़ाई की जगह पर आपको क्या करना चाहिए। और आपसे उम्र में बहुत कम है ये फ्रेंड्स, तो आप सोचिए कि एक इतना छोटा बच्चा जिसका मन में लुभावने वचन आ रहे हैं, लुभावने विचार आ रहे हैं, और वो कह रहा है मेरे में इतनी शक्ति है कि मैं इन लुभावने विचारों का विरोध कर सकता हूं, कि भैया मैं रेजिस्ट कर सकता हूं। And hurried off to school, और ये सोच करके वह तेजी से दौड़ते हुए, तेजी से भागते हुए अपने स्कूल की तरफ निकल पड़ता है। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को कहता हूं, आप अपने जीवन में कुछ भी करो, जो आपकी इच्छा हो, जो आपको अच्छा लगे वो करो, कोई दिक्कत नहीं है। आपके दिमाग में जो विचार आ रहे हैं, उन विचारों को आने के लिए जितनी चलनियां लगा सकते हो उतनी चलनियां लगाओ, ठीक है। जितनी चलनियां लगा सकते हो, चलनी समझते हो, जिससे अपन चीजों को छानते हैं उसको चलनी बोलते हैं हमारे यहाँ। मुझे नहीं पता आप लोगों के यहाँ क्या बोलते हैं, मुझे बताना अभी है ना, मैं पढ़ूंगा चैट में आपके यहाँ क्या बोलते हैं, जिससे आटा वगैरह छानते हैं, चलनी बोलते हैं हमारे यहाँ। तो जितनी ज्यादा चलनियां लगा सकते हो उतनी ज्यादा चलनियां लगाओ, क्योंकि आपके दिमाग में जो विचार हैं वही विचार आपके जीवन को दिशा देंगे। अगर आपके दिमाग में कोई गलत विचार है, है ना, गलत विचार, वैसे विचार बहुत सारे भी होते हैं, गलत होते हैं, सही होते हैं, अच्छे तरह के होते हैं। आपके दोस्त ने आपको कह दिया यार रोज ही स्कूल चलता है, छोड़ ना रे आज, आज वैसे भी देख पहाड़े तुझे याद नहीं, पहाड़े मुझे याद नहीं, ठीक है, क्लास में और कोई पिटे ना पिटे कोई फर्क नहीं पड़ता, अपन दोनों की कुटाई होना तय है, ठीक है। आज आज अपन उड़ी मार लेते हैं, छोड़ते हैं, आज अपन जितनी टाइम स्कूल से बाहर रहेंगे उतनी देर अपन पहाड़े याद करेंगे, पहाड़े याद करके कल स्कूल जाएंगे और सर पूछेंगे तो तुरंत पहाड़े सुना देंगे, अपना काम भी हो गया, अपनी कुटाई भी नहीं हुई।
आपके मित्र ने आपके दिमाग में जो विचार डाला है, इस विचार को अपने दिमाग में आने से पहले, स्थान बनाने से पहले तुरंत डिलीट कर दो और उस दोस्त को भी डिलीट कर दो। बोले तू जा भाई, तूने ऐसी बात करी है कि मेरा तो मतलब मन ही खट्टा पड़ गया तेरे से, और आज के बाद तेरी मेरी कोई मित्रता नहीं है, क्योंकि तेरे जो विचार हैं वो मेरे जीवन के मार्गदर्शन के लिए घातक हैं। तेरे विचार सही नहीं है, तेरे विचार उचित नहीं है, तेरे विचार नैतिक नहीं है, इसलिए इन विचारों से मैं अपने आप को दूर रखूंगा। आज के समय में इसकी सबसे बड़ी समस्या है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया में जब हम रील्स स्क्रॉल करते हैं, आप एक बात सोचिए कि एक मिनट में अगर आप एक एक रील को एक एक मिनट भी देख रहे हो तो एक घंटे में साठ विचारों से आप, और साठ क्या मतलब आप इसका एवरेज निकालोगे तो अस्सी से प्लस ही निकलेंगे। अच्छी बात सुनने के लिए आप रुकोगे नहीं रील पे, कोई बकवास कर रहा होगा, कोई गलत बात कर रहा होगा, उसकी बात सुनने के लिए आप रुकोगे। जीवन में कुछ हासिल नहीं किया, जीवन में कुछ उपलब्धि नहीं है। बहुत सारे बच्चे हैं, कोई सिग्मा मेल बन के घूम रहा है, कोई अल्फा मेल बन के घूम रहा है, उनसे पूछ लो कि जीवन में उपलब्धि क्या है, लेकिन वो चलेंगे उस जो बैकग्राउंड म्यूजिक लगा हुआ होता है ना, है रॉकी भाई का, केजीएफ वाले रॉकी भाई का, बस वही म्यूजिक दिमाग में रख के और ये चलेंगे चौड़े होके। उनसे पूछो जीवन में कोई उपलब्धि है ऐसी, क्या आप अपने आप को हीरो समझ रहे हैं? नहीं नहीं सर, वो तो नहीं है। उपलब्धि के लिए तो सर मेहनत करनी पड़ती है ना, उपलब्धि के लिए तो कड़ा परिश्रम करना पड़ता है। अपने दिमाग में आने वाले टेम्पटेशन वाले विचारों को दबा करके जो काम करना चाहिए वो करना पड़ता है। उतनी हिम्मत कहाँ सर। तो सरल काम करते हैं हम, हम करते कुछ नहीं है, कानों में लगाते हैं ईयरफोन, मस्त हीरो वाली कोई टोन लगाते हैं और यूं चलते हैं चौड़े होके जैसे हम ही हीरो हों। <laughs> ये तो आसान है, ये तो हो सकता है, इसमें तो मेहनत नहीं लगती ना। तो इसीलिए यहाँ पर फ्रेंड्स हमें कहता है कि भैया साल के शुरुआत में बेचारा बच्चा, छोटा बच्चा आपको बता रहा है, साल भर बहुत सारी ऐसी चीजें आएंगी जो मच मोर टेम्पटिंग होगी, बहुत ज्यादा लुभावनी होगी। और यहाँ पे वो कह रहा है कि मेरे अंदर उतनी शक्ति है कि मैं उनका रेसिस्ट कर सकता हूँ, विरोध कर सकता हूँ, और तेजी से दौड़ते हुए वह स्कूल की ओर जाता है। When I passed the town hall, और जब मैं टाउन हॉल के पास से गुजरा, देखिए कोई भी गांव जो होता है ना, उस गांव में जैसे अपने यहाँ पर मुख्य गांव के बीच में या बस स्टैंड के आसपास एक चौपाल होती है, तो वहां पर विदेशों में चौपाल नहीं होती। चौपाल ना होने की बजाय वहां पर टाउन हॉल्स होते हैं। टाउन हॉल पे क्या होता है कि लोग इकट्ठे होते हैं, अपनी जो भी सामाजिक बात करनी होती है, जो भी गांव के भलाई के बारे में बात करनी होती है, सारे डिस्कशन टाउन हॉल पे होते हैं। मतलब सब लोग वहां पर पंचायत की तरह इकट्ठे होते हैं। वहां पर एक बुलेटिन बोर्ड लगा होता है। देखो इस तरह का एक बोर्ड होता है, और इस तरह के बोर्ड पर पहले क्या है, लोगों के पास पैसा ज़्यादा नहीं होता था, प्रिंटिंग इतनी ज़्यादा नहीं होती थी, तो जो भी न्यूज़पेपर आते थे उसको इस बुलेटिन बोर्ड पर चिपका दिया जाता था। तो गांव वाले आते थे, जो भी उनको पढ़ना होता था पढ़ते थे और चले जाते थे। ठीक है, तो टाउन हॉल पर देयर वाज अ क्राउड, वहां पर भीड़ थी। In front of the bulletin board, ये जो बुलेटिन बोर्ड है, समाचार पट्ट है, सूचना पट्ट है, उसके आगे बहुत ज्यादा लोगों की भीड़ लगी हुई थी। फॉर द लास्ट टू इयर्स। अब देखो यहां पर हमने देखा कि 1870 और 71 के अंदर 71 के अंदर वॉर चला। तो यहाँ पर वॉर कितने ईयर चल रहा है? टू ईयर्स चल रहा है। और यहाँ पर फ्रेंड्स हमें क्या कह रहा है? फ्रेंड्स भी यही कह रहा है कि पिछले दो सालों से सारी हमारी जो बुरी खबरें आती थी, बैड न्यूज। अब वो बैड न्यूज क्यों कह रहा है? क्योंकि यहाँ पर जब जर्मनी और फ्रांस के बीच में युद्ध हो रहा है तो जर्मनी लगातार फ्रांस पर विजय हासिल कर रहा है और फ्रेंच जो है वो फ्रांस का रहने वाला है, तो उसके लिए तो बुरी खबर ही है ना भाई। जर्मनी वाले तो कहेंगे कि यहाँ से हर पिछले दो सालों से सारी अच्छी खबरें आती है। अच्छी खबरें क्यों आती है? क्योंकि वो जीत रहे हैं, उनका देश जीत रहा है, इनका देश युद्ध में हार रहा है। फ्रेंच जिस देश में रह रहा है वो युद्ध में हार रहा है। तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कह रहा है कि जितनी भी बुरी खबरें हैं वो सारी वहीं से आती थी। द लॉस्ट बैटल्स, वे युद्ध जो हारे गए, मतलब जो जो युद्ध फ्रांस हार रहा है वो सारे। द ड्राफ्ट, प्रारूप, इस तरीके, इस प्रारूप को एक तरीके से आदेश पत्र सुनो, समझो कि नए प्रकार का आदेश पत्र के भाई अब आगे के लिए क्या आदेश आया है। The orders of the commanding officer, आदेश जो आते हैं कमांडिंग ऑफिसर से, यानी कि जो जो ऑफिसर इन कमांड होता है, इन कमांड मतलब जिसके दिशा निर्देश पर या जिसके आज्ञा अनुसार सारा कार्य होता है उसको हम कमांडिंग ऑफिसर कहते हैं, जो सबको कमांड देता है, आपको ये करना है, आपको ये करना है, आपको ये करना है, अब ऐसा होगा, अब ऐसा होगा, जो बताने वाला सबसे हाईएस्ट ऑफिसर है उसको हम कमांडिंग ऑफिसर कहेंगे। And I thought to myself, और मैंने अपने मन में ही सोचा, विदाउट स्टॉपिंग, मैं अभी भी दौड़ रहा हूं, फ्रांस जो है, फ्रेंच जो है अभी भी क्या कर रहा है, दौड़ रहा है और दौड़ करके स्कूल की ओर जा रहा है, ठीक है, वो रुक नहीं रहा है। और उसने देखा कि यार यहाँ बहुत भीड़ लगी हुई है और पिछले दो सालों से सारी बुरी खबरें यहीं से आती है और ये सब वो दिमाग में विचार करते हुए दौड़े जा रहा है। What can be the matter now, अब क्या मुद्दा हुआ होगा, अब क्या हुआ होगा। यहां पर एक सस्पेंस क्रिएट होता है और इस सस्पेंस के बारे में फ्रेंच, सॉरी फ्रेंच जो है उसको बाद में जाकर के पता चलेगा, राइट और रॉन्ग, उसे क्या बाद में पता चलेगा कि क्या खबर है, क्योंकि अभी वो रुका ही नहीं, किसी से बात ही नहीं कर रहा, किसी से पूछ ही नहीं रहा। उसको तो पहले ही डर लग रहा है कि यार स्कूल के लिए लेट हो गए, भागो स्कूल चलो, <laughs> ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में उसे स्कूल पहुंचना है। देन एज आई हरिड, और उसके बाद जब मैं तेजी से जैसे मैं दौड़ा, by as fast as I could go, उतना तेजी से जितना तेजी से मैं दौड़ सकता था, या मैं उतना तेजी से जा रहा था जितना तेजी से मैं जा सकता था। द ब्लैकस्मिथ, तो वहां पर जो लोहार था जिसका नाम क्या है, वॉचर, ठीक है, ये उस लोहार का नेम है, नाम है, ठीक है। वॉचर का मतलब यहां पर ये चौकीदार नहीं है। हु वॉज देयर, जो कि वहीं खड़ा था, विद हिज अप्रेंटिस, अप्रेंटिस कहा जाता है शिशु भी नहीं, प्रशिशु, प्रशिक्षु होता है। अपन बोलचाल की भाषा में क्या बोलते हैं, <laughs> अपन बोलचाल की भाषा में क्या बोलते हैं, उसके चेले चपाटी जो नहीं होते कि ये भैया सीनियर लोहार है और इसके जो चेले चपाटी हैं वो उसके साथ बैठे हैं लोहार के साथ। और उसी समय पर ये जो वॉचर है रीडिंग द बुलेटिन, जो कि बुलेटिन यानी उस समाचार को पढ़ रहा था, कॉल्ड, वह पुकारता है। किसको पुकारता है? आफ्टर मी, मतलब मेरे पीछे से मुझे आवाज देता है, don't go so fast Bub, you will get to your school in plenty of time. इतना तेज मत भागो बब, बब मतलब बेटा, है ना, यहाँ पे बेटा बोलते थे ना, मैं जैसे बोलचाल की भाषा में अगर कोई पड़ोसी के अंकल भी हैं कुछ भी, और बेटा क्या हाल चाल है, तो वो वो वाला बेटा वाला भाव है, ठीक है। एग्जैक्टली ये उनका बेटा नहीं है, तो बब मतलब बेटा इतना तेज मत भागो, तुम टाइम पे पहुंच जाओगे। हालांकि भाई साहब पहले ही लेट है, राइट और रॉन्ग, पहले ही लेट है। अब देखो क्या होता है, ये हमने अपने घर में कभी ना कभी देखा ही होगा, है ना, आपने देखा होगा, मैंने देखा होगा, हम सबने कभी ना कभी महसूस किया है। कभी ऐसा होता है हम सुबह उठने में लेट हो गए, अब हम फटाफट फटाफट तैयार हो रहे हैं और साथ में मम्मी पे चिल्ला रहे हैं, अरे मेरा टिफिन दे दो, अरे मेरे जूते कहाँ पड़े हैं, अरे मेरी शर्ट नहीं मिल रही, फटाफट दे दो। और वहीं पिताजी मस्त आराम से अखबार लेकर के चाय पी रहे होते हैं, अरे आराम से हो जाता यार, अभी तो बहुत टाइम है स्कूल पहुंचने में, क्या है अभी तो तेरे साढ़े सात का स्कूल है ना, हाँ तो सात पैंतीस ही तो हुई है, पाँच मिनट ही तो ऊपर हुए हैं, पहुंच जाएगा आराम से, टेंशन मतलब कोई लोड नहीं, परेशान नहीं होना, आराम से पहुंच जाएगा। तो ये जो ये जो भाव है कि आराम से पहुंच जाएगा, ये आपकी चिंता का भाव नहीं, ये आपके मजे लेने का भाव है। क्या आज मेरा बेटा लेट हुआ है या मेरी बिटिया लेट हुई है, आज मैं इसके मजे लूंगा। <laughs> ठीक है, तो वो कई बार क्या होता है, ऐसा नहीं है कि मारने पीटने के मूड में ही रहते हैं, कभी कभी वो मजे लेने के मूड में रहते हैं, अरे बहुत टाइम है, चल जाना अभी तो ये रहा स्कूल यार, क्या है, पाँच किलोमीटर तो है, साइकिल से जाना है, ज़्यादा तू बोलेगा तो मैं बैठा हूँ ना तेरा नौकर, मैं छोड़ दूंगा तुझे स्कूल, यार क्या बात कर रहा है तू, मैं नौकर हूँ ना तेरा, <laughs> इसलिए तो बैठा हूँ मैं। <laughs> तो वो क्या मजे लेने के मूड में है। तो यहाँ पर ये जो वॉचर है ये भी क्या कर रहा है, फ्रेंड्स के मजे ले रहा है कि अभी बहुत टाइम है, पहुंच जाए आराम से, लोड नहीं लेना, है ना। I thought he was making fun of me, मैंने सोचा कि वो मेरा मजाक उड़ा रहा है। एंड रीच्ड, और ये सोचते सोचते ये सब घटना होते होते मैं मिस्टर एम हेमेल का जो छोटा सा गार्डन है उसके बाहर पहुंचा, है ना। Reached M Hamel's little garden, यानी गार्डन तक मैं पहुंच गया। All out of breath, out of breath कहते हैं कि बस मुझे सांस नहीं आ रही थी, पूरी तरीके से मेरी सांस फूल रही थी। आई कुडंट ब्रीथ, मतलब मैं आराम से सांस भी नहीं ले पा रहा था, ऐसी कंडीशन भी मेरी नहीं थी। यूजुअली सामान्यतः तो विद्यालय का सुबह सुबह का टाइम जो होता है सामान्यतः वो कैसा होता है, अगर आप लेट पहुंचते हो स्कूल, तो मुझे जैसे मेरी मेमोरीज याद है तो मेरी मेमोरीज में तो मैं जितनी बार लेट पहुंचा हूँ प्रार्थना ही हो रही होती है, मतलब वो स्कूल के बाहर बीस कदम पच्चीस कदम पहले ही पता चल रहा होता है, इतनी शक्ति हमें देना दाता चल रहा होता है, तो पता चल जाता है भैया प्रार्थना शुरू हो गई। अब पीटीआई सर खड़े होंगे डंडा लेकर के, और आते ही मतलब वो उसी मूड में होंगे, आन मिलो सजना, आओ स्वागत है आपका, हैं हमसे नहीं मिलोगे <laughs> सीधे क्लास में जाओगे, हमसे भी मिल लो थोड़ा सा, हमसे भी हाई हेलो कर लो, <laughs> ठीक है। तो वो उस मूड में खड़े रहते हैं पीटीआई सर, <laughs> डंडा वंडा लेके मस्त है, नीम की गीली सी छड़ी वड़ी लेकर के चटा चट चटा चट चलता है। फिर उसके बाद वो डंडा। तो यूजुअली क्या होता है कि जब हम स्कूल थोड़ा लेट पहुंचते हैं तो स्कूल में कुछ ना कुछ शोर शराबा, कुछ ना कुछ आवाज हमें स्कूल के बाहर आ जाती है। When school begin there was a great bustle. Bustle का मतलब होता है शोर शराबा। जब भी स्कूल प्रारंभ होता है तो वहां पर बहुत ज्यादा शोर शराबा सुनाई देता है, विच कुड बी हर्ड, जिसे बहुत ही आसानी से सुना जा सकता है, आउट इन द स्ट्रीट, सड़क के बाहर ही। The opening and closing of desk, यानी कि डेस्क के खुलने और बंद होने की आवाजें। अब मुझे नहीं पता आप लोगों ने खुलने और बंद होने वाली डेस्क कभी देखी है या नहीं देखी, I have no idea about that, ठीक है। <coughs> सामान्यतः जैसे मैं स्टूडेंट हूं और मैं मेरी तरफ से दिखाऊं तो सामान्यतः डेस्क कुछ ऐसी होती है, है ना, ये तो टेबल फॉर्मेट में होती है। डेस्क के अंदर यहाँ पर ये होता है और नीचे कॉलम्स बने हुए होते हैं, ठीक है। इसके अंदर आप अपना बैग वगैरह, टिफिन वगैरह रखते हो और बैठ जाते हो। अब जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये खुलने और बंद होने वाली जो डेस्क है वो किस तरह की होती है, वो थोड़ी सी सामान्यतः इस तरह की होती है, ओके। नीचे बॉक्स होता है, यहाँ पे ये होती है, यहाँ पर डंडा और यहाँ पर एक डंडा। यहाँ पर जो अपने दरवाजों के खुलने या बंद करने के लिए जो वो ऐसे वाले लगे हुए होते हैं ना, ऐसे दो यहाँ पर लगाए जाते हैं इस जगह पर, एक इधर और एक उधर। और ये वाला जो पोर्शन है ये ऊपर की ओर खुल जाता है, ठीक है। उसको आप ऊपर करोगे तो ऊपर की ओर खुल जाएगा। ऊपर खोल लो, अंदर अपना लंच बॉक्स वगैरह है और अपना बैग वगैरह रख लो और वापस उसको बंद कर लो, फिर आपको जो भी लिखना पढ़ना है आप उस पर लिख पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरह की डेस्क है जिसके बारे में खुलने और बंद होने के बारे में बात की जा रही है। बोलो हाँ कि ना, राइट और रॉन्ग? अदिति कुमारी बेटा मैं भी ऐसी कोई बात बोल दूंगा आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन वास्तविकता है। <laughs> मेरी बात को समझना, गुस्सा मत करना। लड़कों के लेट पहुंचने पर स्कूल में क्या होता है और लड़कियों के लेट पहुंचने पर स्कूल में क्या होता है, उसमें बेटा अंतर है। और वो अंतर आ, कहते हैं ना माइनर डिफरेंस नहीं है, दिन रात का अंतर है, ठीक है। मतलब वो इतना डिफरेंट है, वो क्या बोलते हैं, आप कह सकते हैं ट्रीटमेंट ऑफ कमिंग लेट, कि कोई बच्चा अगर लेट आया है तो उसको कैसे ट्रीट करना है, उसके व्यवहार में इतना अंतर है जितना अंतर काले रंग और सफेद रंग में होता है।
माइनर डिफरेंस नहीं है ना कि लड़कों के पांच पांच डंडे मारे, लड़कियों के चार मार लिए, वो है नहीं ना व्यवस्था। यहाँ व्यवस्था थोड़ी सी अलग होती है। यहाँ व्यवस्था होती है, लेट हो गई, क्यों लेट हुई है, चलो कान पकड़ो, यहाँ से क्लास तक कान पकड़ के जाएंगे। सर्दियों में नवंबर दिसंबर के महीने में कान पकड़ के क्लास तक जाना इट्स अ डिफरेंट थिंग। और हाथ सीधा करके या थाइज पर, जांघों पर गीली नीम की लकड़ी से मार खाना इट्स अ डिफरेंट थिंग बेटा, है ना। तो चीज़ों में थोड़ा सा अंतर होता है बेटा, है ना, तो इसलिए वो चीज़ है। डोंट माइंड, बुरा मत मानना <laughs> लेकिन लड़कों का जीवन होता है थोड़ा सा मुश्किल, <laughs> मार वार खाने के मामले में तो होता ही है विशेषकर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <laughs> नहीं नहीं, प्रेम पूर्वक देखो, मैं किसी से कोई द्वेष की भावना नहीं रखता, ठीक है, अच्छी बात है ना यार। मेरी मार पड़ गई और मेरी क्लास में कोई लड़की पढ़ती है, उसकी मार नहीं पड़ी तो ठीक है ना, मैं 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 उसके सुख से क्यों दुखी हो जाऊं। हाँ, उसे भी मार पड़े तो मुझे अच्छा लगेगा, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, <laughs> लेकिन अगर नहीं पड़ी तो कोई बात नहीं ना, मैं भी सुख, तब भी मैं सुखी हूँ। <laughs> पड़ जाए तो थोड़ा सुख बढ़ेगा, नहीं पड़ेगी तो ठीक है, जितना सुखी है उतना सुखी बहुत है, <laughs> ज़्यादा सुखी क्यों होना, ठीक है। चलो जोक्स अपार्ट, केवल मजाक वाली बात है, please don't take it serious. Class देखो, अब आप दिन भर से पढ़ रहे होंगे, है ना, और अब मेरी लास्ट क्लास आई है, अगर मैं थोड़ा क्लास के एटमोसफेयर को ईजी गोइंग नहीं रखूंगा, थोड़ा सा हंसी मजाक वाला नहीं रखूंगा, तो मुझे पता है कोई ना कोई तो सो जाएगा। <laughs> मोबाइल चल रहा है, गद्दे पे लेटे हुए यूं टिका रखा मोबाइल और थोड़ी देर में टपक हो जाएगा। <laughs> इसलिए मुझे बीच बीच में थोड़ा सा आप लोगों को एनर्जाइज करना पड़ेगा ताकि कोई सोए नहीं, <laughs> राइट। चलिए, तो यहाँ पर क्या है कि भैया इस तरह की डेस्क है जिसे खोला और बंद कराया जाता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स कह रहा है कि सामान्यतः यहाँ पर डेस्क के खुलने और बंद होने की आवाजें आती है। Lessons repeated in unison, unison का मतलब होता है एक स्वर में बच्चे पाठ को दोहराते हैं। छोटे बच्चे गांव में कैसे पढ़ते हैं, शहरों में भी पढ़ते हैं, बोलो दो एकम दो, पूरे बच्चे साथ में चिल्लाते हैं दो एकम दो, दो दूनी चार, सारे बच्चे चिल्लाते हैं दो दूनी चार, दो तिया छह, सारे एक साथ चिल्लाते हैं दो तिया छह। तो इस तरह से जब सारे बच्चे मिल करके एक ही सुर में कोई पाठ दोहराते हैं तो उसे हम यूनिसन कहते हैं, ठीक है। वेरी लाउड, वो इतना जोर से बोलते हैं बच्चे, with our hands over our ears to understand better. और कई बार हमें उस बात को ध्यान से सुनने या समझने के लिए अपने दोनों हाथों से अपने कान बंद करने पड़ते हैं। इतना जोर से चिल्लाते हैं कि अगर कान बंद ना करें तो समझ में ही नहीं आए क्या बोल गए, इसलिए दोनों हाथों से दोनों कानों को बंद करते हैं तब समझ में आता है। थोड़ी आवाज़ कम होती है तो समझ में आता है कि अच्छा ये बोल रहे हैं, मतलब मैं तो अभी दो तिया छः पे ही चल रहा हूँ, ये तो दो अट्ठे पे पहुंच गए। <laughs> तो वो डिफरेंस जो है वो कवर करने के लिए कई बार दोनों हाथों से कानों को बंद करना पड़ता है। And the teacher's great ruler, और टीचर की जो बढ़िया शानदार महान छड़ी है, रैपलिंग ऑन द टेबल, जिसे टेबल पर खटखटाया जाता है। अब कई बार क्या होता है, टीचर्स को अगर बच्चों को कंट्रोल करना होता है तो वो जोर जोर से टेबल पर डंडा मारते हैं, ए चलो सब चुप हो जाओ, तो ये जो हो रही है ना हरकत, इसको कहते हैं रैपलिंग। तो ये चीज रैपलिंग कहलाती है। ओके, तो वह रिपल करते हैं उस टेबल पर अपनी छड़ी को। But now it was all so still. Most important बात, ये सामान्य दिनों की बात हो रही है कि सामान्यतः शोर शराबा रहता है, टेबल के खुलने बंद होने की आवाज आती है, यूनिसन में बच्चे गा रहे होते हैं, टीचर जो है अपनी छड़ी से खटखटा रहा होता है। लेकिन आज सभी कुछ बिल्कुल शांत है, सभी कुछ बिल्कुल स्थिर है, कोई आवाज नहीं आ रही। I have counted on the commotion to get to my desk without being seen. हर विद्यार्थी का सपना, ये वाक्य हर विद्यार्थी का सपना है। कुछ का पूरा होता है, कुछ का नहीं होता है, कुछ का कई बार हो जाता है, कई बार नहीं भी होता है। लेट हो गए स्कूल में, टीचर जो उसका पहले पहले, पहले पता है कि रोज छड़ी लेके आता है टीचर। तो अब जीवन में, जीवन में एक ही उद्देश्य बसता है, इसकी नजर ना पड़े और मैं टेबल तक पहुंच जाऊं, मैं, मतलब इनकी नजर से मैं बच जाऊं, जैसे तैसे ही थोड़ा इधर उधर हूं और मैं फटाफट से घुस के क्लास में जाकर के फटाफट अपनी टेबल पे बैठ जाऊं। भाई साहब भी वही सोच रहे हैं। मैं कह रहा हूं ना, बिल्कुल सामान्य विद्यार्थी की तरह विचार करेगा ये, ये कोई महानता नहीं दिखाएगा। है टेंथ क्लास में जैसे एने फ्रैंक महानता दिखा रही थी, ये कोई महानता नहीं दिखाने वाला। <laughs> ये बिल्कुल सामान्य विद्यार्थी है और आपके और मेरे जैसा खच्चर विद्यार्थी है, मतलब इसको पढ़ाई में कोई रुचि नहीं है दूर दूर तक, ठीक है, ये तो बस पढ़ रहा है बेचारा जैसे तैसे हो। I had counted on the commotion, मैंने अपने साहस को इकट्ठा किया, to get to my desk, कि भाई मैं आराम से अपनी डेस्क तक पहुंच सकूं, विदाउट बीइंग सीन, बिना किसी की नजर में आए। बट ऑफ कोर्स, लेकिन निसंदेह, that day everything had to be as quiet as Sunday morning. लेकिन निसंदेह साफ स्पष्ट प्रकट हो रहा था, साफ दिखाई दे रहा था कि उस दिन सब कुछ उतना शांत था जैसे कि किसी संडे मॉर्निंग को होता है। जैसे संडे की मॉर्निंग आप कभी अपनी स्कूल के पास से गुजरो तो बिल्कुल शांति रहती है, वैसी ही शांति आज स्कूल के बाहर से महसूस हो रही है। थ्रू द विंडो, अब वही साहस जो हम करते हैं, गेट में कोई अगर ऐसा दरार सी होती है या कुछ ऐसा होता है कि अपन ऐसे छुप के देख सकते हैं कि ग्राउंड में से सब गए क्या क्लास में, या टीचर्स अभी खड़े हैं कि नहीं खड़े हैं, हैं क्योंकि प्रार्थना सभा भंग होगी, भंग होते ही सब लोग क्लास में जाएंगे बच्चे, सारे टीचर्स एक बार ऑफिस में जाएंगे। बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी, प्यारा मौका, मतलब वो जिसने खो दिया उसका तो जीवन सत्यानाश, उसका जीवन खत्म हो गया उस दिन के लिए, कुछ नहीं बचा उसके जीवन। बहुत ही प्यारा मौका, बच्चे जा रहे हैं क्लास में लाइन बना के, टीचर्स गए स्टाफ रूम में अपना अपना बैग वैग रखने के लिए, चौक डस्टर बुक वगैरह लेने के लिए। पाँच मिनट का टाइम, उस पाँच मिनट में जो सरक गया वो सरक गया, सीधा टक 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 क्लास में। <laughs> जो नहीं सरका भगवान आशीर्वाद दे उसे, और तो क्या है। द विंडो, तो मैं भी यहाँ पे क्या कर रहा था, थ्रू द विंडो, विंडो के थ्रू, उस विंडो के माध्यम से आई सॉ माय क्लासमेट, मैंने अपने क्लास के, अपने कक्षा के साथियों को देखा, ऑलरेडी इन देयर प्लेसेस, जो कि पहले ही अपनी जगह पर थे। ठीक है, इसके साथ ही अच्छे हैं, हैं? आपके साथ ही नहीं होंगे। आप अगर लेट आए हो और क्लास के बाहर खड़े हो और अगर सामने मान लो गलती से टीचर खड़ा है, ठीक है, और आपके जो क्लासमेट्स होंगे, आपके जो साथीगण होंगे, आपके जो क्लास के मित्र होंगे, वो अगर उनकी नजर आप पे पड़ गई ना, एक सेकंड में क्लास टीचर बोल देंगे, ए, सर चित्रांश लेट आया, <laughs> वो खड़ा, वो, वो सर दीवार के पीछे खड़ा, उसको बुलाओ, <laughs> वो लेट आया आज। लेकिन फ्रेंड्स के दोस्त अच्छे थे, तो उसने केवल क्लासमेट्स को देखा जो अपनी जगह पे पहले ही थे। और एम हैमल जो है walking up and down, up and down का मतलब होता है क्लास में आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे वो चल रहे थे, क्लास में चलने का काम कर रहे थे। With his terrible iron ruler, जिनके पास एक खतरनाक लोहे की छड़ी है, अंडर his arm. Arm का मतलब यहाँ कांख के सेंस में है, यानी कि वो चल रहे हैं और उन्होंने लोहे की जो छड़ी है, लंबी होगी इससे, उसको ऐसे कांख में दबा रखा है और वो चल रहे हैं। ठीक है, एम एम एल सर वैसे ही थोड़े से खूंखार किस्म के आदमी हैं, ऊपर से उनके पास लोहे की छड़ी है, ऊपर से भाई साहब लेट आए हैं। आप इमेजिन कर सकते हैं क्या होगा, लेकिन मैं कल कहानी बता चुका हूं, आप जो सोच रहे हो वो होगा नहीं बेचारे के साथ। ठीक है, तो आपकी इच्छा तो है इसकी कुटाई हो जाए, लेकिन होगी नहीं, आज बच जाएगा ये, आज, आज नहीं पिट रहा ये। ठीक है, मैंने कहा ना कभी कभी किस्मत साथ देती है। I had to open the door, मुझे दरवाजा खोलना पड़ा। हैड टू का मतलब विवशता बता रहा है ये, यहां पर ये हैड टू में क्या बता रहा है, विवशता, मजबूरी, और कोई रास्ता ही नहीं है भैया, दरवाजा तो खोलना पड़ेगा, क्लास में तो जाना पड़ेगा, सामने कैसे जाएंगे बिना दरवाजा खोले। तो मुझे दरवाजा खोलना पड़ा। एंड गो इन, अंदर जाना पड़ा, बिफोर एवरीबडी, सभी लोगों के सामने। यहां बिफोर पहले के अर्थ में नहीं है, यहां सामने के अर्थ में। सभी लोगों से पहले जाना पड़ा ऐसा नहीं है, क्योंकि सभी लोग तो पहले से बैठे हुए हैं अपनी अपनी जगह पर। बताया ना, क्लासमेट्स को देखा तो क्लासमेट तो पहले ही अपनी अपनी जगह पे बैठे हुए हैं। यू कैन इमेजिन, आप कल्पना कर सकते हैं, हाउ आई ब्लश्ड, मैं कितना शर्मिंदा था, एंड हाउ फ्राइटेंड इट, और मैं कितना डरा हुआ था। यानी कितना तो मैं शर्मिंदा था क्योंकि मैं लेट आया हूं, इस बात की शर्म, और डर किस बात का कि अब जो आगे जो घटनाक्रम होगा उस बात का डर। I was, कितना डरा हुआ था मैं, बट नथिंग हैपेंड। मैं बताऊं, इससे बड़ा सुकून जो है ना कुछ नहीं है, कि आप जब शर्मिंदा हो किसी कार्य पर, आप किसी कार्य पर डरे हुए हो और कुछ ना हो। मैं नया नया कॉलेज में आया, फर्स्ट ईयर के अंदर, मेरे पिताजी ने मुझे अपना बहुत पुराना फ़ोन जो अपने प्राण त्यागने के किनारे पर था <laughs> वो उन्होंने मुझे दिया रिपेयर करा के कि ले बेटा कॉलेज में आ गया, अब तुझे फ़ोन की ज़रूरत पड़ेगी।
Let's have, उस समय कीपैड वाले फ़ोन होते थे, ये मल्टीमीडिया फ़ोन कहलाते थे वो। मतलब मुझे तो पहला मल्टीमीडिया भी नहीं मिला था, मुझे तो पहला प्रॉपर कीपैड वाला ही मिला था, ठीक है। उसके बाद मल्टीमीडिया लिया था मैंने, और उसके बाद फिर बहुत बाद में जा कर के ये आए थे सारे के सारे आपके एंड्रॉयड फ़ोन्स। तो कीपैड वाला एक फ़ोन मेरे पिताजी ने ऐसे दिया मेरे को, ले बेटा तेरे को ज़रूरत पड़ेगी फ़ोन की, आने जाने में किसी से बात करने में ज़रूरत रहती है, ठीक है ले ले। मैं सिटी बस से स्कूल जाता था, सिटी बस से स्कूल स्कूल कॉलेज जाता था, कॉलेज से आता था। तो एक दिन सिटी बस में कुछ ऐसा हुआ घटनाक्रम कि मेरा फ़ोन खो गया। <laughs> I just lost my phone. मतलब मैं बैठा सिटी बस में और मुझे लगता है मेरी पॉकेट से स्लिप होकर के वो गिर गया। यही कंडीशन थी मेरी। I was ashamed कि बहुत मिनिमम बजट में भी मेरे फादर ने मुझे वो चीज़ दी और मैंने खो दी, तो शर्मिंदा था और डरा हुआ भी था कि अब जो घटना होगी घर जाने के बाद उसका कोई पता नहीं है कि क्या होने वाला है। तो कंडीशन बिल्कुल यही थी और मेरे साथ भी यही हुआ, नथिंग हैपेंड। मैंने फादर साहब को बताया, मैंने कहा साहब ऐसी ऐसी बात है, फ़ोन तो खो गया। उन्होंने कहा ठीक है, खो गया खो गया बस। उन्होंने कहा मेरे से मांगियो मत, मैं दूसरा नहीं दिला रहा, खो गया तू जाने तेरा काम जाने, <laughs> मैंने तेरे को एक फ़ोन देना था, मैंने दे दिया, तुझे संभाल के रखना था, तूने खो दिया, तू जाने तेरा काम जाने, अपना कोई लेना देना नहीं है, अब मस्त रहे बगैर फ़ोन के रहे तू, <laughs> ठीक है। तो मैं भी कुछ उस समय पार्ट टाइम में कुछ कमाता था, तो I just arrange a phone for me. M Hamel saw, M Hamel ने देखा, मी मुझे, सैड वेरी काइंडली, और बहुत ही दयायुक्त तरीके से, बहुत ही दयालुता से उन्होंने कहा, go to your place quickly, जल्दी से अपनी जगह जाओ, लिटिल फ्रेंड्स, छोटे फ्रेंड्स, या प्यारा सेंस, फ्रेंड्स वाला सेंस आ रहा है। अरे बेटा तुम आगे क्या, अच्छा अच्छा चलो जल्दी जल्दी चलो अपनी जगह पे बैठो, फटाफट जल्दी बैठो अपनी जगह पे। ये जो भाव है यहाँ पर हमें जो एम एम एल है उनका ये भाव, यानी कि एक बहुत ही आप कह सकते हैं सूदिंग जो नेचर है, राहत देने वाला किसी को जो नेचर है, वो यहाँ पर हमें दिखाई देता है कि वो कहते हैं अरे अरे तुम आ गए क्या, चलो चलो फटाफट जल्दी अपनी जगह बैठो। We were beginning without you, बस हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे, हम बस कक्षा शुरू ही करने वाले थे, अच्छा हुआ तुम टाइम पे आ गए। I jumped over the bench, मैं बेंच के ऊपर से कूदा, and sat down at my desk, और जाकर अपनी डेस्क पर बैठ गया। नॉट टिल देन, तब तक ऐसा नहीं हुआ। When I had got a little over my fright, तब तक तो मैं बिल्कुल मतलब बिल्कुल डरा हुआ था, फटाफट से बैठा, और जब मैं थोड़ा रिलैक्स हुआ, जब मैं अपने डर से, अपनी शर्मिंदगी से थोड़ा सा बाहर निकला, little over my fright, got a little over my fright का मतलब है थोड़ा सा अपने डर से बाहर निकला, सहज हुआ। Did I see that our teacher had on his beautiful green coat, तब मैंने देखा हमारे टीचर ने एक बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही सुंदर सा ग्रीन कलर का कोट पहन रखा है। हिज फ्रिल्ड शर्ट, उन्होंने झालरदार शर्ट पहन रखी है। And the little black black silk cap, और एक छोटी सी ब्लैक कलर की ऐसी सिल्क की कैप उन्होंने अपने सर पर पहन रखी है। इससे थोड़ी अलग ऐसी होती है वो फ्रेंच कैप जो होती थी पहले वाली ऐसी होती थी।
फ्रेंच जो फ्रेंच परंपरा है उसकी कैप पहन रखी थी। ऑल एम्ब्रॉयडेड, कशीदाकारी, सभी चीज पे कशीदाकारी की गई थी, ठीक है। कशीदाकारी सभी लोग समझते हैं या नहीं समझते, एक बार मुझे बताओ। कशीदाकारी जानते हो? व्हाट इज कशीदाकारी? बताओ, कशीदाकारी जानते हो क्या? व्हाट डज मीन? सर आपकी आवाज कुछ कुछ राज... रिया राजावत कुछ कुछ नहीं, मैं पूरा राजस्थानी हूं, पक्का राजस्थानी हूं। मैं अजमेर जिले से बिलोंग करता हूं, मेरे घर में सब मारवाड़ी बोलते हैं। <laughs> ठीक है, चलिए, कशीदाकारी क्या होती है कि रंग बिरंगे धागों से कोई जो कपड़ा होता है उस पर एक डिजाइन बनाई जाती है उस धागों के माध्यम से, उसे कशीदाकारी करना कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। That he never wore except, जो कि वो कभी नहीं पहनते कुछ अवसरों के अलावा। कौन कौन से अवसरों पर पहनते हैं? तो या तो वो इंस्पेक्शन के डे पर पहनते हैं, यानी जिस दिन निरीक्षण करने के लिए कोई बड़ा अधिकारी आता है उस दिन ऐसे कपड़े पहनते हैं, या प्राइज डेज पर पहनते हैं, या फिर प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन डे जो होता है, एनुअल फंक्शन डे टाइप में होता है ना, पुरस्कार वितरण समारोह जिसको हिंदी में कहता है, कहा जाता है, उस दिन वो ऐसे कपड़े पहनते हैं। सामान्यतः वो ऐसे कपड़े नहीं पहनते। बिसाइड्स, इसके अलावा, इसके अतिरिक्त, the whole school seemed so strange, आज पूरा स्कूल बड़ा अजीब लग रहा था, बड़ा विचित्र लग रहा था, एंड सॉलमन, और बहुत ही गंभीर लग रहा था, क्योंकि the air of the school, है ना, माहौल जो था स्कूल का, सामान्यतः अगर टीचर बैठा है तो बच्चे कुछ ना कुछ कुबत करते रहते हैं, कुछ ना कुछ बातें करते रहते हैं, कुछ ना कुछ क्रियाकलाप करते रहते हैं। आज सारे के सारे बच्चे शांत होकर के दोनों हाथ ऐसे आगे करके और चुपचाप बैठे हुए थे, कुछ नहीं, लुकिंग स्ट्रेट, कोई किसी से बात नहीं कर रहा, कोई कुछ नहीं, चुप, बिल्कुल शांति। ऐसा हो ही नहीं सकता छोटे बच्चे दस पंद्रह बीस कहीं बैठे हों और वहां शोर ना हो, लेकिन आज स्कूल का वातावरण बहुत ही गंभीर था, बहुत ही अजीब था। But the thing that surprised me most, लेकिन वो चीज जिसने मुझे मोस्ट का मतलब है सबसे ज्यादा चौंकाया, सबसे ज्यादा आश्चर्यचकित किया, वॉज टू सी, वो ये देखना था ऑन द बैक बेंचेस, कि पीछे की जो बेंचेस थी दैट वर ऑलवेज एम्प्टी, जो हमेशा खाली रहती थी, the village people sitting quietly like ourselves, तो गांव के जो लोग थे वो वहां बिल्कुल क्वाइटली, बिल्कुल चुपचाप, बिल्कुल शांति से हमारी ही तरह, यानी छोटे बच्चों की तरह बैठे हुए थे। उम्र में बूढ़े ठाडे, लेकिन बैठे कैसे, बिल्कुल हमारे बच्चों, हमारी हमारी तरह, हमारे जैसे बच्चों की तरह बिल्कुल चुपचाप शांति से बैठे, कोई आवाज नहीं हो रही। ओल्ड हॉसर, उसमें कौन कौन था? ओल्ड हॉसर एक जहाजी था। हिज थ्री कॉर्नर्ड हैट, अब ये देखो ऐसी होती है जहाजियों की तीन कोने वाली हैट ऐसी होती है। ये तो जैक स्पैरो है, ये जहाजी नहीं है, है ना, ये पायरेट है। <laughs> पायरेट को कहा जाता है जहाजी लुटेरा, समुद्री लुटेरा, सॉरी जहाजी लुटेरा नहीं, समुद्री लुटेरा है ये। तो ये तो हौसर नहीं है, <laughs> ये तो पायरेट है, ठीक है। तो थ्री कॉर्नर वाली हैट के लिए इमेज है ताकि आपको एक रेफरेंस मिले। तीन कॉर्नर वाली उन्होंने हैट पहन रखी थी। द फॉर्मर मेयर, पहले के जो मेयर थे, महापौर थे वहां के, वो बैठे थे। द फॉर्मर पोस्ट मास्टर, पहले के जो रिटायर्ड पोस्ट मास्टर है वो बैठे थे। सेवरल अदर बिसाइड्स, और उन्हीं के पास में, उन्हीं, उनके अतिरिक्त बहुत सारे लोग वहां पर बैठे हुए थे, यानी उनके अलावा। बिसाइड्स का मतलब यहां पर भी अलावा ही है, है ना। चलो लेक्चर के बाद मुझे कमेंट करके बताना what is the difference between beside and besides. Beside and besides, थोड़ी सी ग्रामर भी पढ़ते हुए चले। बिसाइड और बिसाइड्स में क्या अंतर होता है लेक्चर के बाद कमेंट करके मुझे बता देना, ठीक है। अभी मत बताना, चैट में मैं पढ़ूंगा नहीं, देखूंगा नहीं, राइट। नेक्स्ट है एवरीबॉडी लुक्ड सैड, सभी लोग वहां दुखी दिखाई दे रहे थे। And Hawser had brought an old primer, और हॉसर यानी ये जो बूढ़ा जहाजी है ये लाया था। ब्रॉट का मतलब होता है लाया। चलो एक डिफरेंस और बता दो, मैंने कहा ना होमवर्क देता हुआ चलूंगा, यही है आज का homework. What is the difference between bought and brought? Comment box में बताना है, लाइव चैट में मत बताना, मैं देखूंगा भी नहीं, मुझे पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो यहां पर हमने देखा कि हॉसर जो है वह एक पुरानी प्राइमर, प्राइमर का मतलब होता है वर्णमाला की किताब लेकर के आया था। थम्ड, थम्ड का मतलब होता है उसने दोनों अंगूठों से उसे पकड़ रखा था। एट द एजेस, एजेस का मतलब होता है किनारों पर। He held it open on his knees. तो देखो हम जब बैठे होते हैं तो बैठे होते हैं तो हमारी नीज ऐसे होती है, घुटने ऐसे होते हैं ना, तो घुटनों पर उसने अपनी उस किताब को खोल रखा था और दोनों अंगूठों के, दोनों हाथों के अंगूठों से कोने से उस किताब को पकड़ रखा था, ठीक है। He held it open on his knees with his great spectacles lying across the pages. ये देखो, ये जैसे इन्होंने पकड़ रखा है ना, दोनों अंगूठों से पकड़ रखा है, ये इनकी गोद है, नीज है, इस पे खोल रखा है। अब सोचो कि यहां पर एक चश्मा जो है वो चश्मा भी पड़ा हो, तो बिल्कुल वही सीन बन गया जो यहां पर बताया गया। With his great spectacles, great कह रहा है तो थोड़े बड़े बनाऊं, ठीक है, लाइंग अक्रॉस द पेजेस, और उनके पन्नों पर बड़े बड़े उसके चश्मे हौसर के रखे हुए थे। While I was wondering about it all, जब मैं इन सारी चीजों के बारे में सोच रहा था, जब मैं इन सारी चीजों के बारे में विचार कर रहा था, एम हैमिल माउंटेड, माउंटेड का मतलब है अपनी सीट से उठे, हिज चेयर, वो पहले अपनी चेयर में बैठे हुए थे, फिर चेयर से वो उठे। तो मुझे बताओ वो ऑन द चेयर बैठे थे, कमेंट में बताना, या इन द चेयर बैठे थे, ये भी आप मुझे कमेंट में बताओगे कि वो ऑन द चेयर थे या इन द चेयर थे, ठीक है। इन द सेम ग्रेव, उसी गंभीर और जेंटल यानी कि सज्जनता युक्त टोन में उन्होंने कहा, which he had used to me, जिसका प्रयोग उन्होंने मेरे लिए कहा था, सेड, उन्होंने कहा, my children this is the last lesson I shall give you. आज जो मैं आपको लेसन देने वाला हूं आज का लेसन मेरा आप लोगों के लिए लास्ट लेसन होने वाला है, आखिरी पार्ट होने वाला है। मेरे लिए वो यादें ज़्यादा पुरानी नहीं है, पिछले ही महीने की है, इसी टाइम की है <laughs> है ना, कि जब यूपी बोर्ड और राजस्थान बोर्ड का सबसे लास्ट पेपर हुआ था, उससे पहले यूपी बोर्ड का पेपर हुआ था। यूपी बोर्ड और बिहार बोर्ड, राजस्थान बोर्ड के लिए मैं चार चार पाँच पाँच घंटे की क्लासेस ले रहा था और मुझे पता था कि मैंने तीन दिन का स्लॉट बुक किया था यूपी बोर्ड के लिए कि यूपी बोर्ड की मैं तीन दिन के लिए क्लास लूँगा, बिहार बोर्ड आरबीएसई की भी मैं तीन दिन के लिए क्लास लूँगा। और जब तीसरी क्लास थी मुझे ये पता था कि ये आखिरी क्लास है। जीवन का सत्य है, सबका अपना अपना मार्ग है, सबका अपना अपना जीवन है। मुझे पता है मेरे, मैंने जिन बच्चों को बारहवीं में पढ़ाया है उन्हें मुझे, मुझसे अत्यधिक प्रेम हो सकता है, मुझे उनसे अत्यधिक जुड़ाव हो सकता है, प्रेम हो सकता है, लेकिन उन्हें अपने जीवन में आगे बढ़ना है, उन्हें ट्वेल्थ में नहीं रहना है। और मेरे लिए भी आगे कई बच्चे आने वाले हैं जिनको मुझे ट्वेल्थ में जो सहयोग, जो मदद, जो सहायता मैं उनकी कर सकूं वो करके उन्हें आगे बढ़ाना है, क्योंकि मेरा काम ही यही है, है ना। मैं तो डोर कीपर हूँ। <laughs> डोर कीपर का यही काम होता है ना कि वो खड़ा रहता है दरवाजे पर। यहाँ से ग्यारहवीं का बच्चा आता है हाथ में एक टिकट लेके, तो टिकट चेकर जो है चेक करता है, हाँ बिल्कुल ठीक है, चलो टिकट में कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं, चलो जाओ अंदर जाओ। <laughs> तो वही डोर कीपर वाला जीवन है हमारा तो, कि हमें तो यहाँ खड़े रहना है, यहाँ से लोग आएंगे कुछ क्षण के लिए, मतलब कुछ क्षण क्या एक साल के लिए हमारे साथ रुकेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि उन्हें वो अपनी यात्रा पर है, हम अपनी यात्रा पर हैं, तो दोनों की अपनी अपनी यात्रा है। तो एम हैमेल के मन में क्या रहा होगा जब उन्होंने ये सेंटेंस कहा होगा, इसकी मैं बहुत अच्छी तरह से कल्पना कर सकता हूँ, क्योंकि हाँ कई बार कई टीचर्स के लिए ये एक मतलब आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट हर टीचर के लिए होता होगा, मैं तो ये मानता हूँ, क्योंकि सारे टीचर्स सुहृद होते हैं। सुहृद मतलब बहुत ही सॉफ्ट हार्टेड होते हैं। कोई बच्चा जिसने जिस बच्चे ने साल भर भी अगर किसी टीचर को परेशान किया हो ना, लास्ट डे उसको देख करके भी टीचर के मन में ये आता है यार ये, ये कितना प्यारा था, कितना शैतान था ये, बट टीचर को उस समय लगता है शायद मैं इसे अपने जीवन में कभी भूलूंगा नहीं, ये मेरे उन विद्यार्थियों में से एक रहेगा जिसे मैं कभी कभी भूल नहीं पाऊंगा, है ना। तो ऐसा भाव, मतलब टीचर्स बहुत सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, बहुत आ, माफ़ करने वाले होते हैं, उनका मन बहुत सॉफ्ट होता है, किसी को लेकर के कहते ना घृणा की ऐसी कोई भावना उनके मन में होती नहीं है। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि जब आज उनको पता है कि उनका आखिरी दिन है, आखिरी आज लेसन वो पढ़ाने वाले हैं, तब देखिए वो कितना आ, सहज व्यवहार कर रहे हैं फ्रेंड्स के साथ। फ्रेंड्स लेट आया, हमेशा लेट आने पे वो मारते पीटते हैं, लेकिन वो आज कहते अरे आ जाओ आ जाओ, चलो जल्दी बैठो, फटाफट बैठो, चलो हम तुम्हारे बिना ही स्टार्ट करने वाले थे लिटिल फ्रेंड्स। उनके व्यवहार में परिवर्तन आ गया, क्योंकि वो जानते हैं कि आज उनका लास्ट लेसन, आज वो ठीक है यार, आज तो जाना ही है <laughs> कल तो यहाँ चले, यहाँ से चले ही जाना है, आज आखिरी दिन है, आखिरी पार्ट है, आखिरी दिन में कौन किसे डांटना चाहेगा, मारना पीटना चाहेगा, तो नहीं चाहेंगे, ठीक है। तो this is the last lesson I shall give you. आज जो पार्ट होने वाला है, लेसन होने वाला है, लास्ट लेसन होने वाला है जो मैं तुम्हें देने वाला हूं। The order has come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. तो आदेश जो है वो आ चुके हैं बर्लिन से। बर्लिन क्या है?
जर्मनी की राजधानी है ना, जर्मन, जर्मनी तो हिंदी में बोलते हैं यार, जर्मन देश की राजधानी है, ठीक है। तो जर्मन देश की राजधानी क्या है? बर्लिन है। वहां से आदेश आ गए हैं कि टू टीच, कि पढ़ाई जाएगी only German in the schools of Alsace and Lorraine, कि एल्सेस और लॉरियन जो दो हमारे ये क्षेत्र हैं जिन्हें किसने जीत लिया है, जिसे जीत लिया है जर्मनी देश ने, वहां पर कल से केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। द न्यू मास्टर, नए शिक्षक जो हैं, कम्स टुमारो, वो कल आ रहे हैं। This is your last French lesson, और ये आपका आखिरी फ्रेंच लेसन है। I want you to be very attentive, मैं चाहता हूं कि आप बहुत ध्यान से सुने। आज का ये जो आखिरी लेसन होने वाला है इसको आप बहुत ध्यान दे करके सुने। अब जैसे ही उनका ये स्टेटमेंट खत्म होता है, खत्म होते ही फ्रेंच कहता है व्हाट अ थंडर क्लैप, कैसा वज्रपात है। These words were to me, कि ये जो शब्द थे एम हेमल सर के, उसने जैसे एक तरीके से मेरे ऊपर बहुत कठोर आघात किया हो, जैसे मेरे ऊपर वज्र गिर गया हो, ऐसा मुझे महसूस हुआ। ओ जो है वो हमेशा दुख को रिप्रेजेंट करता है, ग्रीव को, सैडनेस को दर्शाता है। द रेचेस, धिक्कार है, दुर्भाग्य है। दैट वॉज, इतना कि what they had put up at the town hall, तो यही वो चीज थी जो उन लोगों ने टाउन हॉल पर लगा रखी थी, इसीलिए आज टाउन हॉल पर बहुत ज्यादा भीड़ थी, इसलिए पूरा गांव टाउन हॉल पर इकट्ठा हुआ हुआ था, इसीलिए वहां पर सब लोग इसी बारे में चर्चा कर रहे थे कि अब कल से जर्मन भाषा चलेगी, यहां पर फ्रांस फ्रेंच भाषा नहीं चलेगी। माय लास्ट फ्रेंच लेसन, कैसे वह विचार करता है, मेरा आखिरी फ्रेंच भाषा का अध्याय या पाठ होने वाला है। वाई, क्यों? I hardly knew how to write, I should never learn any more. मुझे मुश्किल से या ना के बराबर ही पता है, ना के बराबर ही मैं जानता हूं कि कैसे लिखूं, कैसे लिखा जाता है फ्रेंच लैंग्वेज को। I should never learn any more, और अब मैं अपने जीवन में कभी फ्रेंच भाषा सीख नहीं पाऊंगा। यही भाव सीयूईटी के विद्यार्थी अभी महसूस कर रहे हैं कि नाइन्थ क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक जितनी इंग्लिश पढ़नी चाहिए थी उतनी इंग्लिश हमने पढ़ी नहीं। अब जब मैं उनसे बात करता हूँ, सर वोकेबलरी में बहुत डर लग रहा है, सर वन वर्ड में बहुत डर लग रहा है, सर एंटोनिम सिनोनिम में बहुत डर लग रहा है। और जब मैं कहता था ना कि बेटा वर्ड मीनिंग तैयार कर लो, ये एक चैप्टर है इसके वर्ड मीनिंग तैयार कर लो, ये चैप्टर है इसके वर्ड मीनिंग तैयार कर लो, ये क्वेश्चन आंसर है इनके वर्ड मीनिंग तैयार कर लो, तब बड़ा जोर आता था क्या अरे सर क्या है। अब ये आया पंद्रह मई भागता नाश्ता, कितने दिन बचे, ट्वेंटी सेवन से बैच लॉन्च हुआ है। मैं अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहा हूं, मैं करूंगा, मैं पंद्रह मई तक मैं अपनी तरफ से जितना जोर लगा सकता हूं मैं लगाऊंगा, वो मेरा काम है। मैं आप लोगों के साथ भी वही कर रहा हूं कि बेटा अगले साल सीयूईटी तो तुम्हें भी देना है, सीयूईटी तो आप लोगों को अगले साल आप लोगों को भी देना है। आप लोग अभी इनमें जो शब्द हैं जो आपको समझ में नहीं आ रहे, आप वहां से वोकेबलरी तैयार नहीं करना चाहते। आप चाहते हो कि अगले साल जब ट्वेल्थ का एग्जाम दे लो 2025 में, उसके बाद आकर के आप मुझे कहो कि सर हमारी वोकेबलरी तैयार नहीं है, अब आप कुछ कीजिए हमारी वोकेबलरी तैयार कराने के लिए। लेकिन आज जब मैं कह रहा हूं कि बेटा वर्ड मीनिंग लिखना है, 15 लिखना है, 20 लिखना है, 25 लिखना है, कोई से भी 25 वर्ड मीनिंग लिख दो, प्रैक्टिस तो हो, कोई वर्ड तो कम अक्रॉस आए, ऐसा कोई वर्ड जिसका मतलब पहले नहीं पता था, बस उसका अर्थ देख करके लिखना है, ताकि मुझे पता पड़े कितने विद्यार्थी मेरे साथ हैं, कितने विद्यार्थी आज से प्रयास कर रहे हैं कि 2025 के सीयूईटी में उनको जोड़ना है। ठीक है, तो आप देख लीजिए दो स्थिति है, चुनाव मैं आप पे छोड़ता हूं, आप क्या चुनना चाहते हैं। अगले साल डेढ़ महीने में आप एक साल का काम कर लेंगे क्या? नहीं कर सकते, कोई नहीं कर सकता, किसी के बस की बात नहीं। Vocabulary takes time, vocabulary build होने में टाइम लगता है, और सौभाग्य की बात है कि आपके पास टाइम है, अभी आपके पास पूरा एक साल पड़ा है, अगले साल 15 मई के बाद होने वाला है सीयूईटी। तो आप अभी से अगर चैप्टर वाइज चैप्टर भी अपनी वोकेबलरी को बिल्ड करते हुए चलते हैं, फ्रेजल वर्ब्स पढ़ते हुए चलते हैं, वन वर्ड पढ़ते हुए चलते हैं, सारी चीजें अगर साथ के साथ पढ़ते हुए चलते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करते हुए चलते हैं, चीजों को पढ़ते हैं और समझते हैं, तो आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी मेरी यार। सीयूईटी 2025 में आपको मेरी नीड ही नहीं रहेगी। आप मुझे बोलोगे सर आप हमें क्या पढ़ा दोगे जो हमें नहीं आता, हालांकि तब भी मेरे पास बहुत कुछ होगा जो पढ़ाऊंगा, <laughs> लेकिन फिर भी एक बार को आपका कॉन्फिडेंस तो बूस्ट होगा ना यार, कि आपको कॉन्फिडेंस तो आएगा कि हाँ हम कर लेंगे, वो वाली चीज है। ठीक है, I must stop there, मुझे वहीं रुक जाना चाहिए था। देन तब, oh how sorry I was for not learning my lessons, मैं कितना शर्मिंदा हूं, कितना दुखी हूं कि मैंने कभी अपने पाठों को नहीं पढ़ा। इलेवेंथ क्लास का पेपर दे करके आए हैं और पेपर में यही हुआ कि काश मैं साल भर पढ़ लेता तो अभी बैठ करके छत की पट्टियां नहीं गिन रहा होता, है, या सामने खिड़की जो है उसमें कितनी सलाखें लगी हुई है ये नहीं गिन रहा होता, या मैं क्लासरूम में बैठ के विचार नहीं कर रहा हूँ कि यार एक रो में चार ना बिठा के पांच बिठाते तो कितनी रो बनती। टाइम पास नहीं होता ना एग्जाम हॉल में, आंसर आते नहीं, टाइम पास होता नहीं, तो क्या करे, कुछ तो करेगा आदमी, खाली दिमाग कुछ तो सोचेगा बैठकर। फॉर सीकिंग बर्ड्स एग्स, काश मैंने अपने पाठों को पढ़ा होता और पक्षियों के अंडे ढूंढते हुए नहीं जाता। और गोइंग स्लाइडिंग ऑन सार, फिसल पट्टी पर फिसलने के लिए नहीं जाता। माय बुक्स, मेरी किताबें, that had seemed such a nuisance, जो अब तक मुझे बहुत ही बकवास लगती थी, अ वाइल अगो, कुछ क्षण पहले तक, सो हैवी, इतनी भारी लगती थी, टू कैरी, कि उनको ढोना बहुत मुश्किल लगता था कि यार इतनी भारी किताबें स्कूल तक लेके जाओ। My grammar and my history of saints, मेरी व्याकरण की किताब, मेरे संतों के इतिहास की किताब, were old friends now that I couldn't give up. अब ये मुझे मेरे पुराने दोस्तों की तरह प्रतीत हो रहे हैं जिन्हें मैं छोड़ नहीं सकता हूं।
ठीक है, मैंने पढ़ लिया, खाना लग रही है, खाना खाना है, भूख लग रही है, नींद आ रही है, ये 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 ये, चलो क्लास समाप्त करते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, डोंट वरी अबाउट दैट. उम्मीद करता हूँ आज का लेक्चर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। तो आज मैंने आपको तीन काम दिए हैं, वो तीन काम एक तो आपको करने हैं जो मैंने अभी बताया, वो कमेंट बॉक्स के अंदर करने हैं, नंबर वन। लाइव चैट में मैं देखूंगा भी नहीं, कमेंट बॉक्स में देखूंगा, ठीक है, नंबर वन बात। नंबर टू बात क्या है यहाँ पे कि आपको आज भी जिन वर्ड्स के मीनिंग ऑलरेडी लिखे हुए नहीं हैं या मैंने कहीं अपने पेन से लिख करके नहीं बताए हैं, है ना, जैसे कई सारे वर्ड मीनिंग मैंने यहाँ लिख भी दिए, जैसे अलावा, है ना, इनको छोड़ करके जो पहले से लिखे हुए हैं या जो मैंने आ, पेन से लिख दिए हैं, इन दो तरह के वर्ड्स को छोड़ करके कोई भी ट्वेंटी वर्ड्स आपको आज तक का जो चैप्टर मैंने पढ़ाया, अभी तक का जो चैप्टर पढ़ाया है, उसमें से आपको कल करना है, कल साढ़े आठ से पहले। अभी बस लास्ट में थर्टी सेकेंड्स आपके लूंगा। जिन विद्यार्थियों ने कल ये काम किया है बस उनको साधुवाद करना है, उनको धन्यवाद कहना है, उनको उनके परिश्रम के लिए उनकी पीठ थपथपानी है, वो देखो जरूरी काम है भैया, है ना। चलिए, तो कौन-कौन से विद्यार्थी थे भाई जिन्होंने कल काम किया था, उनसे बात कर लेते हैं, दो सेकंड लगेंगे। तो सबसे पहले है भैया शिवम राज ने काम किया है, चित्रांशु शर्मा ने किया है, शिवानी यादव ने किया है, गीता देवी ने किया है, प्रिंस ने किया है, आशु राज सॉरी हाँ आशु राजपूत ने किया है, रोहित वर्मा ने किया है, स्तुति शुक्ला ने किया है, अभिषेक यादव ने किया है, सोनू जाटव ने किया है, एक यूजर सिक्स डब्ल्यू है, विद्यार्थी अपना नाम लिखना भूल गए शायद लास्ट में हो, एक बार चेक कर लेता हूँ, नहीं है। ट्वेंटी सेवन इन्होंने वर्ड मीनिंग्स किए हैं, बहुत अच्छा किया है, बस नाम नहीं है इसलिए मैं बता नहीं पा रहा हूँ। नेक्स्ट है हिमांशु मौर्य ने किया है, मुकुल कुमार ने किया है, तान्या ने किया है, राहुल ने किया है, निधि वर्मा ने किया है, एक और यूजर ई जेड के नाम से हैं उन्होंने किया है, श्याम शर्मा ने किया है, इट्स सिरसा सॉरी इट्स ईर्षा जो है उन्होंने किया है, मोहम्मद आजम ने किया है, कार्तिकेय माही ने किया है, सूरज कुमार ने किया है, नवीन यादव ने अपना काम किया है, सौम्या बॉय ने किया है और आभा दुबे जो है उन्होंने भी किया है, आकांक्षा राजपूत ने किया है, नेहा कुमारी ने किया है, मनस्विक मानसी रिक ने किया है। ओके, ये नाम ही एक तो ऐसे ऐसे रखे हुए, शिव पूजन भारतीय ने किया है, ज्योति यादव ने किया है, प्रेरणा ने किया है, गैजेट्स मेक ने किया है, रूपो धूरिया ने किया है, प्रताप वर्मा ने किया है, मुस्कान ने किया है, यूजर सिक्स ई डब्ल्यू ने किया है, नेहा खान ने किया है, प्रीति ने किया है, हृदयेश कुमार ने किया है, आर्ट बाय मी ने किया है, पिंकी ने किया है, खुशी सिंह ने किया है, लव चौधरी ने किया है, सुनील गुप्ता ने किया है, जयश्री अनिरुद्ध हर्ष यादव, अब्दुल मुनाफ ने भी किया है, अजीत गौतम ने किया है, कार्तिक ने किया है, शुभम ने किया है, हर्षिता ने किया है, डीएनडी ने किया है, शनि मौर्य ने किया है, सैंडी ने किया है, ठीक है, मुस्कान ने किया है, हो जाएंगे फटाफट। शैलेंद्र पांडे ने किया है, मिस्टर मूवी मास्टर ने किया है, प्रिंस मौर्य ने भी किया है, और स्टूडेंट गेमिंग ने किया है, वीट एंड राइस ने भी किया है, यूज़र एस एफ टू ने किया है, एट नाइन फाइव थ्री अंशुल ने किया है, यूज़र जी के ने किया है, खुशी यादव ने किया है, लावण्या ने किया है, विशाल ने किया है, विपिन ने किया है। दैट्स इट, बाकी सबका थैंक यू था। एक और आर्यन सेठ ने किया है, लास्ट रह गए। स्तुति के जे नाइन ने किया है, अरे और है अभी तो आरोही सिंह ने किया है। आई थिंक दैट्स इट. बस ये सारे विद्यार्थी हैं जिन्होंने किया है, ठीक है। बाकी अगर किसी विद्यार्थी का नाम छूट गया हो तो एक बार मुझे बता देना, मैसेज कर देना। तो उम्मीद करता हूं आज भी आप सभी लोग करेंगे, और जो अब रिपीटेडली डेली जो भी आ, इस काम को करेगा उसके लिए मैं लास्ट लेक्चर में अब सीधा एक सरप्राइज लेकर के आऊंगा। Thank you very much, I will see you tomorrow. Till that take care of yourself, bye bye, I will see you soon, bye.